हेलो स्टूडेंट्स, आज जनमास्टमी के पर्व की आपको सभी को हार दिख शुब कामनाई, आपका जीवन मंगल में हूँ, आपके हर मनों कामना पूरी हूँ, एसी इश्वर से प्रार्थना करते हैं आज के इस वीडियो में हम एक शानदार सा टोपिक पढ़ने वाड़े हैं इंगलिश का, बहुत ही अच्छा टोपिक है, चाहे वो कम्पिटिशन एक्जाम हो या फिर स्कूलिंग हो टोपिक का नाम होगा, पंक्चोशन मार्क्स, पंक्चोशन मार्क्स जो होते हैं, वो राइटिंग में लेखन में बहुत महत्य पूर्ण भूमिका निभाते हैं कम्पिटिशन एक्जाम के अंदर ज्यादा तर नंबर इसी के अंतरगत करते हैं, जो एरर क्रेक्शन का टोपिक आता है, एरर क्रेक्शन में कोमा कहां लगाया गया है, सेमी कोलन कहां लगाया है, फुल स्टोप कहां लगाना चाहिए, कई सेंटेंसे से भी होते हैं, जहां पर full stop भी लगाया जा सकता है, question mark भी लगाया जा सकता है, exclamation mark भी लगाया जा सकता है, कहां लगाया जा सकता है, इस बात को आज के इस topic में हम clearly पढ़ेंगे, तो आईए पढ़ते हैं punctuation marks, punctuation marks, देखें इंगलिश के अंदर जो punctuation marks हैं, वो 14 होते हैं, 14 punctuation marks होते हैं, अब ये 14 punct कौन से हैं देखिए एक होता है full stop जिसे period भी कहते हैं जो एक बिंदू होता है full stop दूसरा होता है question mark ये question mark है और तीसरा exclamation mark चोथा देखिए coma होता है चोथा क्या है coma और एक होता है quotation mark ये double सिंगल कोमा भी होते हैं दोनों तरफ और डबल कोमा भी होते हैं सिंगल कब लगाते हैं डबल कब लगाते हैं ये हमपटने वाड़े हैं एक होता है colon उपर नीचे ये दो स्ट्रोफ, एपोस्ट्रोफ यानि जो किसी वर्ड के ऊपर कोमा लगाते हैं, उसको कहते हैं एपोस्ट्रोफ, एक होता है पैरेंथेसिस, तो पैरेंथेसिस क्या होता है, जो छोटा ब्रेकेट होता है, पैरेंथेसिस, राउंड ब्रेकेट भी कहते हैं इसको, एक होता है ब्र figure बनाता है तो इसको क्या बोलते हैं square bracket और एक होते हैं ellipsis ellipsis जो किसी sentence के last में जिसे आपने देखे होंगे तीन dot लगा देते हैं तीन या चार dot होते हैं उसको बोलते हैं ellipsis क्या होता है ये ellipsis अब आएए इनके बारे में प्रतिक के बारे में एक ही करके हम पढ़ेंगे कि इनका use कहां किया जाता है देखिए अब ये double कोमा single कोमा इन के अंदर हम difference जो है वो पढ़ेंगे ए-m लिखा जाए या इस प्रकार से ए-m लिखा जाए पी-m बड़ा लिखा जाए या पी-m इस प्रकार से लिखा जाए mister, mrs. जु है वो इस प्रकार से लिखा जाए इसके पास load लगे या नहीं लगता ये भी हम पढ़ेंगे और जैसे ये sentence होते हैं जो हम direct indirect में देखते हैं उनमें यहां पर कोमा लगाएं या जो colon है वो हम लगाएं किसका प्रयोग यहां किया जाता है यहां पर last में जो full stop या question mark या कोई भी sign जो आता है वो इस inverted कोमा से बाहर आएगा या अंदर आएगा कौन सा सही होता है या दोनों सही होते हैं या केवल दोनों में एक सही होता है यह हम आगे पढ़ने वाड़े हैं देखिए और फिर इसको भी हम पढ़ेंगे कि जैसे s is my favorite letter s मेरा favorite letter है यानि s का प्रयोग यहां पर किसके रूप में एक लेटर के रूप में किया गया है तो s is my favorite letter अब इसमें double comma लगाएं या single लगाएं या comma नहीं लगाएं कौन सा सही रहेगा देखिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं full stop के बारे में full stop जो बहुत ज़्यादा use होता है तो full stop का उप्योग कहां किया जाता है question mark का और exclamation mark इन तीनों का उप्योग to end a sentence एक sentence के अंत में किया जाता है sentence के last में इसका उप्योग किया जाता है देखिए she has passed the RAS exam तीनों एक ही प्रकार का sentence है तीनों एक ही प्रकार का sentence बिल्कुल मैंने same लिखा है लेकिन अंत में देखिए इनके जो यह जो full stop लगा है यहां पर question mark लगा है और यहां exclamation mark लगा है तो इनका मतलब बोलने में कैसे होते हैं यह sentence और लिखने में देखिए she has passed the RAS exam full stop लगा है उसने RAS का exam passed कर लिया है यह मैंने एक बात कही है कि उसने RAS का exam pass कर लिया है दूसरा देखिए she has passed the exam यही लिखा है passed the RAS she has passed the RAS exam उसने RAS exam pass कर लिया यानि हम पूछ रहे हैं किसी को question पूछ रहे हैं तो इसमें क्या लगेगा फिर question mark लगेगा she has passed the RAS exam उसने ours exam pass कर लिया तो question mark लगेगा अब हम आश्चरेच के解 surprise होते हुए पूछें उसने ours का exam pass कर लिया तो उस sentence के अंथे में फिर क्या लगेगा exclamatory mark लेगा उसने आश्रेच का exam pass कर लिए हम पूछते हैं तो फिर क्या लगेगा exclamatory mark लगेगा ज्यान रखना है इनको, अब देखिए, full stop के बारे में पढ़ते हैं, full stop with abbreviations, यानि जो short forms होती है, abbreviation का मतलब क्या है, short form, जो short forms होती है, उनके साथ full stop का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे msc, master of science की short form है, ma, master of arts की short form है, m के बाद, full stop, a के बाद, full stop, master of arts, mla, member of legislative assembly का short form है, तो m.l.a. यानि सभी के बाद, full stop लगाकर इसका लिखेंगे, अब इसको short में नहीं लिख सकते हैं, इस प्रकार से नहीं लिखना होता है, इसको mla, ऐसे नहीं लिख सकते हैं, यह capital letter में ही लिखे जाते हैं, mba, mb है तो mba को हम ऐसे नहीं लिख सकते हैं, ऐस master of business administration, इसकी यह क्या है, short form है, और देखिए, easy, easy क्या होता है, e.g. ऐसे लिखना है, easy लगाके, इसके बाद डोट नहीं लगाना, या ऐसा भी नहीं है कि easy सीधा लिख दोर बिना डोट, अब जैसे mla है, mla को आप सीधा बिना डोट लगाए लिखें, तो भी सही है, mba को आ easy, ie और etc. जो है, इनके बाद आपको डोट लगाना ही पड़ेगा, e.g. i.e. और etc. अब easy क्या होता है, exempligratia, ie क्या होता है, edest, etc. यानि इत्यादी, उदाहरण के लिए for example, अब देखिए, am और pm, अब am और pm, इनको छोटा लिख सकते हैं क्या? हाँ, बिल्कुल लिख सकते हैं, am, a के बाद डोट लगाएं, m के बाद डोट लगाएं, इसको आप small letter में भी लिख सकते हैं, pm को भी आप small letter में भी और capital letter में, दोनों में, किसी में भी लिख सकते हैं, दोनों सही होते हैं, लेकिन, ये इदर जो लिखिए हैं, इनको भी आपने लिखेंगे, small ही लिखा जाता है, IE small ही लिखा जाता है, और ETC small ही लिखा जाता है, आगे देखिए, अब कोमा का use, कोमा कहां लगाते हैं, देखिए, to give a short pause, एक छोटा सा पोज देने के लिए, यानि sentence बोल रहे हैं, उसके बाद थोड़ा सा रुकने के लिए, जैसे, अंजली, come here, अंजली, इधर आओ, यानि अंजली के बाद हम थोड़ा सा रुके, तो उसके लिए क्या लगाया हमने, कोमा लगाया, यानि इसको अर्ध विराम भी कहते हैं, जो full stop होता है, वो हिंदी में क्या होता है, हमारा, पूरण विराम होता है, तो come here, या sentence complete हो गया, तो हमने क्या लगा दिया, full stop लगा दिया, एक और always after an introductory adverb, introductory adverb होती है, उसके बाद में भी कोमा का use किया जाता है, Sumit, take this, Sumit, इसे ले लो, Sumit, ये ले लो, यानि कोई चीज उसको दे रहे है, Sumit, उसने सुना, हम थोड़ा से रुके, उससे के सुनने तक उसने देखा, तो हमने कहा ये ले लो, I have a car, अब इस प्रकार से, यानि मेरे पास कई चीज़ें हैं, उनको बताने के लिए, या किसी क पास कही चीज़ें हैं, दूसरी के पास, और किसी के पास, तो यानि कही चीज़ों को बताने के लिए हम क्या करते हैं, प्रतिक ठिंग के बाद में कोमा लगा देते हैं, I have a car, कोमा बाइक and a bicycle, जनरली, अब यहां पर देखिए, always after an introductory adverb, यानि जिस adverb से हम introduce करवाते हैं, generally, the leaders visit the village, leaders जो हैं, वो गाओं का ब्रह्मन करते हैं, गाओं में विजिट करने आते हैं, during election, election के दोरान, समाने तया, जो leaders हैं, वो election के दोरान, गाओं में आते हैं, तो यहां पर क्या लगाया, कोमा, generally, समाने तया, generally, समाने तया, या फिर, unfortunately, unfortunately, the rain in this year is very less, इस साल, जो rain है, बारिश है, वो बहुत कम है, unfortunately लगाया, फिर कोमा लगाया हमने, unfortunately के बाद क्या लगाया, कोमा, आगे और sentence देखिया, finally, he achieved a good job, finally, he achieved a good job, finally, he achieved a good job, finally के बाद थोड़ा सा रोका, पोस दिया, finally, he achieved a good job, तो यहां पर किसका, कोमा का इस्तेमाल, nervously, यह निनि, nervously, nervous होते हुए, she entered the school, उसने स्कूल में प्रवेश किया, किस प्रकार से किया, इसको कोण introduce करा रहा है, यह nervously जो adverb है, यह इसको introduce कर रहा है, तो nervously के बाद हमने क्या लगा दिया, कोमा लगा दिया, आगे आप देखिए, आप देखो, quotation mark, यह बड़ा ही important चीज है, quotation mark हमारे पास दो प्रकार के होते हैं, एक तो double quotation mark होता है, और एक single quotation mark होता है, इन दोनों में देखिए, एक में तो ऐसे उल्टे कोमा हैं, और दूसरे में इस प्रकार से सीधे कोमा लगे होगे हैं, उल्टे और सीधे, अब इनको आप ऐसे मोरने की बजाए, ऐसे सीधा यूं भी लिख सकते हैं, इस प्रकार से भी आप लिख सकते हैं, यह double हो गया, और सिंगल वाले को भी आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, जैसे यह single वाला है, तो सिंगल वाले को इस प्रकार से लिखा जा सकता है, अब यहाँ देखिए, राधा सैट, राधा सैट, जो direct sentence होता है, जो होता है, direct indirect, उसके अंदर देखिए, यहाँ कोमा लगता है, कोमा की बज़ाए, आप यहाँ पर colon भी लगा सकते हैं, यह हम आगे पड़ेंगे, कोमा की बिज़ाए, यहाँ क्या लगा सकते हैं, colon भी लगाया जा सकता है, यह भी सही है, are you mad, क्या तुम पागल हो, are you mad, अब question mark आया, उस question mark कोमनिया लगाती है, और जो inverted कोमा, इनको inverted कोमा भी कहते हैं, double inverted कोमा और single inverted कोमा, उसके बाद double inverted कोमा लगा दिया, s, अब यहाँ देखी, हम s के बारे में बता रहे हैं, कि s जो है, वो मेरा फैवरेट लेटर है, तो s को हमने किसमें double कोमा में बंद करो, double में करो, या single में करो, एक ही बात है, s is my favorite लेटर, अब यहाँ तो double कोमा, single कोमा आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आगे हम यह देखे कि कहा double और कहा single लगता है, यानि एक बार double लग गया, उस double के अंदर आपको कोई और चीज की आवशकता पड़ी, तो वहाँ पर single कोमा लगाया जाता है, उसके अंदर, honesty is the best policy, यह एक sentence है, is my favorite sentence, यह मेरा favorite sentence है, तो क्या किया, हमने यह बताया, यह बात है, इतनी सी जो बात ह है, इसको हमने एक मान ली, अब यह पूरा एक है, is my favorite sentence, यह जो sentence है, यह मेरा favorite sentence है, तो इस sentence को हमने क्या किया, अलग से हम बताना चाहते हैं, तो इसको हमने inverted कोमा में close कर दिया, फिर he questioned me, उसने मुझसे प्रशन पूछा, इसमें देखिए, दोनों के बारे में बताया जा र सकते हो, उच्चारी तकर सकते हो, S-T-R-A-T-E-G-I-C, यहनि S-T-R-A-T-E-G-I-C, जो है, क्या तुम इसको प्रोनाउंस कर सकते हो, तो यहां पर, can you pronounce, अब क्या प्रोनाउंस करना है, वो spelling लिखी, कोमा लगा के, अब देखिए, यहां पर क्या है, डबल कोमा लगा हुआ है, इस डबल कोमा के अंदर हम किसी चीज को specially show करना चाते हैं, तो वहां पर फिर क्या लगेगा, single inverted कोमा का use होगा, आगे देखिए, I have to go, यहां देखिए, यह भी बहुत अच्छा, एक example, I have to go, यह एक sentence है, and I got to go, यह दूसरा sentence है, पहला sentence, और end लगा के, दूसरा sentence, यह द sentence, have the same meaning, दोनों के same meaning होते हैं, और real mean के meaning same होते हैं, जैसे I have to go, मुझे जाना है, I got to go, मुझे जाना है, तो दो sentence बताए मैंने, तो दोनों sentences को, अब यहां पर अगर inverted कोमा ना लगाते, यह full stop भी ना लगाते, सीधा end आ जाता, तो पता ही नहीं चलता कि इन दोनों sentences को अलग करने के लिए, क्या लगाते हैं, inverted कोमा का यूज किया जाता है, आगे देखिए, कॉलन, यह जो कॉलन होता है, जो उपर नीचे, जो double point होते हैं, एक point उपर, एक point नीचे, इसका उप्योग कहां किया जाता है, पहली बात, to introduce a quotation, एक quotation को introduce करने के लिए, यानि हम बात कहने के बाद आगे कोई quotation बोलना चाहते हैं, तो उस quotation से पहले क्या, कॉलन का प्रयोग किया जाता है, to iterate a list, एक list को बताने के लिए, हम को इस list बताने जा रहे हैं, तो उस list से पहले क्या लगा देते हैं, दो कोमा, फिर उसके बाद आगे पूरी list, to mention the time and ratio, time और ratio बताने के लिए भी इसका इस्तिमाज, जैसे time के से 2 बज कर 30 मिनट हुए हैं, तो 2 और 30 के बीच में क्या लगा दिया, हमने colon लगा दिया, इस प्रकार से time के लिए भी colon का उपयोग किया जाता है, और ratio, ratio यानि अनुपात बताने के लिए, जैसे 2 अनुपात 3, 5 अनुपात 7, तो यहां पर किसका colon का उपयोग किया जाता है, यहां देखिए, my mother says, मेरी मा कहती है, honesty is the best policy, अब यहां पर आप कोमा का use भी कर सकते हैं, और कोमा का use नहीं करें, तो आप यहां पर ऐसे colon भी लगा सकते हैं, यह कोमा हटा के आप colon भी यहां पर लगा सकते हैं, I have many things, मेरे पास कई चीज़े हैं, अब देखो list बत करने के लिए, तो I have many things, मेरे पास कई चीज़े हैं, अब उन चीज़ों के नाम बता रहे हैं, तो उससे पहले क्या लगा, colon का use हमने कर दिया, books, pan, rubber, etc, आदी इत्यादी चीज़े मेरे पास है, what I need to buy, जो मुझे खरीदने के आउशक्ता है, are, वो है, क्या, shopner, eng, bag, यह यह लिस्ट हम बता रहे हैं, कि यह चीज़ें खरीदने के आउशक्ता है, तो इससे हमने क्या लगा दिया, colon का उप्योग कर दिया, तो यहां तक का अच्छे तरह से समझ में आया होगा, हाँ, जो यह वीडियो आप जो देख रहे हैं, इसके बाद में यह कैसा लगा, इसका comment म में जवाब जरूर बताएं, और इसमें क्या चीज मानलों, जिस प्रकार समझ में नहीं है, या आगे आपके इस प्रकार का वीडियो चाहते हैं, तो उस topic का नाम, किसी topic पर आपको की, वो topic आपके clear नहीं है, तो आप comment box में यह लिख सकते हैं, बता सकते हैं, वहां पर फिर उस topic पर मैं वीडियो मना के आपको provide करवा दूँगा, there are two types of number, number दो प्रकार के होते हैं, English में number, singular number और plural number, या noun कहें, there are two types of noun, singular noun और plural noun, तो वहां भी किसका, ये list बताने के लिए, कि दो प्रकार के number होते हैं, वचन होते हैं, तो list बताई कितने कौन-कौन से दो प्रकार है, उस से पहले हमने क्या लगाया, colon का use कर दिया, आगे देखिए, अब आता है apostrophe, यह समझने वाली चीज़ है, अच्छी तरह से समझने वाली, apostrophe, इसका उचारन देखिए, apostrophe, यह इसका उचारन होता है, उचारन भी सही होना चीज़, जब हमारा उचारन सही होगा, तभी हम लेखन में सही से लिख पाएंगे, इसका उपयोग कहाँ? एक तो पजेजन के लिए, पजेजन जैसे मेरा बेग, राकेश का बेग, राकेश का पेंद, राकेश का पेंद, राकेश का फ्रेंड, इस प्रकार से एपोस्टोफ लगाके, जैसे यहां देखिए, पजेजन के लिए कैसे? कांता का बेग, कांताज बेग लिखेंगे, कांताज बेग, एपोस्टोफ लगाके, एस लगाते हैं, इसका अर्थ हिंदी में होता है, का, के, की, एपोस्टोफ लगाया और एस लगाया, माई ब्रदर् प्रेंट बोईज होस्टल अब यहां देखिए यहां समझने वाली चीज है बोईज होस्टल यह बोई का क्या है प्लूरल है बोईज जो है वो बोई का प्लूरल है तो यहां अगर कोई प्लूरल हो और उसके अंत में ऐस लगा हुआ हो यानि किसी सिंगुलर को प्लूरल बना है यह apostrophe लगाना के बाद क्या लिखेंगे जो आगे उसका position है वो लिख देंगे विकास मोबाइब अब यहां पर भी S आया है last में लेकिन यह S इस S से different है यह S क्या कर रहा था boy को plural कर रहा था लेकिन यह जो S है यह नाम का S है यहां पर आपको क्या करना है apostrophe के साथ आपको S लगाना है यहां लेकिन एक चीज़ ओर है ना लगाएं तो भी सही यहां last में S आया हुआ है नाम में यह ना लगाएं आगे का apostrophe लगाके फिर S ना लगाएं तो भी सही है और लगाएं तो भी सही है नाम में, लेकिन यहां आपको नहीं लगाना है, plural का जो S आया हुआ है, उसके बाद सीधा apostrophe आपका काकेकी को शो करता है, फिर contraction के लिए, यानि जो short में बताते हैं, जैसे I have, ये क्या है, I have, इसको हम पूरा लिखें तो I, H, A, V, E, इसको short में लि I would have, ये शेल नोट, S, H, A, L, L, N, O, T की short form हो गई, शेल नोट, तो ये शेल नोट को इस प्रकार से लिख, तो contraction के लिए भी apostrophe का इस्तेमाल किया जाता है, other cases, दूसरे मामलों में, जैसे one, s, one s, ms, ms, और the apostrophe s, और सिधा s लगा दिया, इन में सही कौन सा है, इन में से य ये सही नहीं है, ये इधर वाले सारे सही है, कैसे है, ये सही कैसे है और गलत कैसे है, इसका आगे example में अभी show करेंगे, देखो, how many twos, या two s, ये तो है twos, ये है two s, are there in, इस number में, ये जो संख्या लिखी है, यहाँ पर इसके अंदर दो कितने है, how many twos, दो कितने है, तो इस बात के लिए आपको two के उपर apostrophe लगा के ऐसे लिखना होगा, सीधा two s नहीं लिख सकते, इससे तो मतलब यह वाकि इसमें two s कितने है, तो two s इसमें कहा है, two s तो है ही नहीं, two s से कोई चीज समझ में नहीं, तो twos, यानि twos कितने है, दो कितने है इसके अंदर, केव double two की बात की जा रही है, तो apostrophe लगाएंगे, how many, how many s's are there in synthesis, अब यह जो synthesis word है, यह word जो है, इसके अंदर s कितने है, इसके लिए आप ऐसे नहीं लिखेंगे, इसका मतलब उतो होगया, कि double s कितने है, double s नहीं, यहां पर s's कितने है, यानि s कितने है, तो apostrophe का इसमाल होगा, स dash और hyphen, थोड़ा सा अंतर होता है, dash और hyphen, dash क्या होता है, dash थोड़ी सी लंबी line होती है, और hyphen जो होता है, वो छोटा होता है, लंबी line जो है, वो dash होता है, और hyphen जो होता है, वो छोटा होता है, और दोनों में एक difference हो रहे है, dash जो होता है, उसके दोनों साइड में space होता ह जिससे आप dash लगा रहे हैं, तो इसके इधर भी space होगा, और इधर भी space होगा, खाली जगह होगी, एक एक लेटर की, खाली जगह छोड़ेंगे, और जो hyphen होता है, hyphen के दोनों तरफ कहीं भी, ये space नहीं छोड़ा जाता है, अब देखिए, dash का इस्तेमाल कहां करते हैं, range of numbers, range of numbers, numbers की range बताने के लिए, किसका, dash का, जैसे date और time बताना, date और time, जैसे 25 दिसंबर से 30 दिसंबर, 25 से 30, तो 25 से लेके, और फिर हमने क्या लगाया, dash लगाया, 13 दिसंबर, ये इस प्रकार से, ये show करने के लिए, यानि जो range है, number की जो range है, 5 बज़े से 7 बज़े तक, यानि 5 से 7, दोनों तरफ क्या छोड़ना है, आपको dash जरूर छोड़ना है, 5 से 7, यहां भी dash और यहां भी dash, पास में चिपकारा नहीं है, तो 5 बज़े से 7 बज़े तक, इसको show करना हो, तो किसका इस्तेमाल करते हैं, dash का, और hyphen, hyphen का use कहा होता है, एक तो hyphen के दोनों dash नहीं होगा, और एक चीज और देखिए, dash का इस्तेमाल जो है, abrupt change of thought, abrupt, abrupt होता है, sudden, यानि विचार में sudden, अचानक कोई परिवरता है, हम कोई बात बोल रहे हैं, बोलते बोलते वो बात हमें बंद करनी है, कि नहीं, यह तो topic से हट कर बात हो गई, वापस वहीं से शुरू क तो वहां भी dash का इस्तेमाल किया जाता है, example देखिए, sham was an intelligent student of our school, sham हमारे विद्या लेका एक intelligent विद्यार थी था, and we, और हम, यह बीच में बात आ गई, यह बात बीच में बोली गई, फिर सोचा कि अरे यह तो बता नहीं नहीं है, तो क्या लगाया, dash लगाया है, यहां पर leave it, इसे छोड़ो, come to the point, topic, हमारे topic पर आओ, यह बीच में दूसरी बात शुरू हो गई, थोड़ी सी बात हमने बोली, और एक अदा sentence बोला, हमें याद आया कि, अरे नहीं, यह क्यों बताना है, हम तो topic पर बात करते हैं, यह तो topic से हट कर हो गया, तो जिस बात को बीच में छोड़ना हो, वहां पर क्या करते हैं, फिर वहां डैश लगा देते हैं, डैश लगा देते हैं, और फिर उसको छोड़ देते हैं, बोलते हैं कि, leave it, come to the topic, अब आगे चलते हैं, हाइफन, हाइफन का इस्तेमाल कहा होता है, हाइफन बताया था आपको, इस प्रकार से, जिस जैसे लंबी रेखा और एक छोटी रेखा, ये डैश है, ये हाइफन है, तो इनका उपयोग, to join two or more words, दो या दो से ज़्यादा शब्दों को जोडने के लिए हाइफन का उपयोग किया जाता है, दो या दो से ज़्यादा शब्दों को जोडने के लिए हाइफन, जैसे brother in law step sister, well behaved, part time, well known यह सारे, तो यहां पर किसका इस्तेमाल हो गया? सबी में hyphen का, अब hyphen से इधर भी space नहीं है इधर भी space नहीं है, यहां पर space नहीं है इस hyphen के दोनों तरफ, space नहीं छोड़ना अगर space छोड़े तो hyphen का use गलत हो जाता है तो exam के अंदर आपको sentence correct करने के लिए दिये जाएं, error correction का आजाएं तो देखना है कि hyphen के दोनों तरफ space तो नहीं है space नहीं होना चीए, अगर space है, तो वहां पर क्या है? error है हाँ, आगे semi colon का use देखते हैं semi colon, semi colon क्या होता है? उपर एक full stop और उसके नीचे कोमा लगा होता है full stop और full stop के नीचे कोमा इसको कहते हैं semi colon इस sentence के अंदर semi colon का use चितरे से समझ में आएगा देखना, I went there, मैं वहां गया on 25th, Monday, 28th, Thursday, 13th, Saturday and so on अब यहां देखिए, on 25th, Monday अब 25th को गया, Monday को गया, फिर 28 को गया, फिर Thursday को गया यह तो यसे हो गया, कि परतीक शब्द के बाद क्या है? कोमा लगा हुआ है यहां पर बताना क्या चाहता हूँ मैं? कि मैं 25 तारिक मंडे को 25 तारिक को क्या था? मंडे तो 25 और मंडे को अलग करना है, हमें तो इन दोनों को अलग कर दिया, तो क्या करेंगे? यहां पर यह दूसरी चीज आ गई फिर यह क्या है? यह दूसरी बात है तो यहाँ इसको अलग करने के लिए आपको यहाँ semi colon का इस्तेमाल करना है कोमा का नहीं 25 तारिक और Monday फिर semi colon लगाना है और 25 और Monday के बीच में क्या लगाना है? कोमा लगाना है और फिर उसके बाद 28th Thursday 28th को क्या था? Thursday था तो इन दोनों को अलग करने के लिए कोमा लगाया और इससे थोड़ा सा ज्यादा रुखना है में sentence में थोड़ा बड़ा space देना है दूसरी चीज़ को इससे अलग करना है यानि यह semi colon है और यह semi colon है इसका मतलब यह दोनों एक साथ है 13th Saturday अब इसके बाद भी क्या लगेगा? semi colon लगेगा and so on और sentence पूरा हो गया तो यहाँ full stop लगा देना है I like मुझे पसंद है banana, mango, apple, etc. मुझे यह पसंद है यह चीज़े लेकिन I don't like brinjal लेकिन मुझे बैंगन पसंद नहीं I don't like brinjal अब यहाँ देखिए कि यह तीनों तो यहाँ पर आए इनको तो हम कोमा से अलग कर रहे हैं लेकिन यहाँ से क्या दूसरा sentence शुरू हो गया तो दूसरा sentence और पहला sentence अब पहले और दूसरे में दोनों में कहीं भी कोमा नहीं आया होता फिर तो हम इसको कोमा से अलग कर सकते थे लेकिन यहाँ क्या है पहले sentence में कोमा जो है वो पहले से आ रखा है तो इसको दूसरे sentence को अलग करने के लिए यहाँ क्या करना है semi colon का इस्तेमाल आपको करना है अब यह semicolon बताएगा कि यहां से आगे वाला और इधर वाला जो है यह दोनों अलग-अलग पार्ट है He has pen and notebook उसके पास pen और notebook है But he needs a scale as well अब यहां देखिए Pen और notebook है इन दोनों के बीच में coma है क्या? नहीं है तो हम इन दोनों sentence को इस coma से अलग कर सकते हैं यहां फिर हमें semicolon की आवश्यक्ता नहीं है semicolon यहां नहीं लगेगा He has money, property and gold उसके पास money है, property है, gold है But he needs more लेकिन उसे और ज़्यादा आवश्यक्ता है तो यह but he needs more यह क्या अलग sentence हो गया? अब यहां पहले से इसमें क्या रखा है? कोमा आ रखा है अब कोमा आ रखा है तो दूसरे sentence को इससे अलग करने के लिए कोमा थोटल लगाएंगे, फिर क्या लगाएंगे? semicolon लगाएंगे, तो semicolon हमने लगा दिया, semicolon यहां लगा दिया इसका मतलब यह जो पहले sentence आ रखा है यह एक sentence है, इसमें कोमा लगा के अलग-अलग चीज़ों को separate कर रखा है और बाद वाला जो है, वो दूसरा बाट है राहुल is his friend, यहां देखिए राहुल is his friend, संजय is his brother ऐसे थोड़ बोलेंगे हो राहुल is his friend, संजय is his brother राहुल उसका friend है, संजय उसका भाई है यह थोड़ी, राहुल उसका friend है, संजय भाई इतना सा बोलेंगे, तो क्या करेंगे? राहुल is his friend, संजय ब्रदर तो क्या करेंगे? कोमा लगाया और फिर संजे ब्रदर, यानि राहुल, राहुल is his friend, राहुल is his friend, कोमा संजे ब्रदर, यह हमने बता दिया, संजे जो है, वो उसका भाई है, शोट में इतना इसी बात, तो यहां पर कोमा का इस्तेमाल किया, He is an American, अब दो बेठे हैं, एक लड़का, एक लड़की, He is an American, और She is an Russian, तो क्या करेंगे? He is an American, She is an Russian, ऐसे बोलेंगे, He is an American, She is an Russian, बड़ा हो जाएगा sentence, पूरी बात क्यों बोलें? जब हमारा अधूरे में काम चल जाए, यानि Contraction में हमारा काम चल जाए, He is an American, She is Russian, तो क्या लिखेंगे हम? He is an American, She is Russian, ऐसे लिख देंगे, ये हमारा काम चल गया, कोमा लगाने से क्या हो गया? Short हो गया sentence, He is an American, वह एक American है, वह रस्यन है, दूसरी जो बेठी है, वो क्या है? रस्यन है, आगे का sentence देखिए, अब देखो, हम brackets पे आते हैं, bracket के अंदर, ये जो सबसे छोटा bracket जिसे कहते हैं, इसको कहते हैं, parenthesis, क्या बोलते हैं? parenthesis, round brackets भी बोलते हैं इनको, दूसरा ये जो मजला bracket कहते हैं हिंदी में, braces, इसको curly brackets भी कहते हैं, तीसरा होता है, जो बड़ा bracket कहते हैं, brackets कहते हैं, इसको या फिर square brackets कहते हैं, brackets या फिर square brackets, आप देखो, इनका इस्तेमाल कहां किया जाता है? He scored lower than the cutoff, उसने cutoff से कम score प्राप्त किया, यानि उसने cutoff से कम score प्राप्त किया, बात कलियर हो गई, अब बात तो पूरी कलियर हो गई, लेकिन हम इसके अंदर थोड़ी और information जोड़ना चाहें, कि उसका score कम था, कितना था? 85 था, than the cutoff, लेकिन वो cutoff से क्या था? कम था, cutoff कि नहीं गई, 89 थी, तो यानि other information जोड़ने के लिए बीच में, कि his score lower, उसने कम score प्राप्त किया, कितना प्राप्त किया, वो बताना हो, हम और information एड़ करना चाहें, तो इस parenthesis के through हम इसको show कर सकते हैं, ये parenthesis लगा के, इसमें हम उसकी percentage जो है, वो लिख सकते हैं, रजनीस्पूरी, वाजे famous singer, रजनीस्पूरी एक famous singer थे, रजनीस्पूरी जो है, वो एक famous singer थे, बात कलियर हो गई, लेकिन रजनीस्पूरी के बारे में हम और information एड़ करना चाहें, तो वो जो भी थे, या तो उनकी कोई पदवी वगेरा है, वो हम बता सकते हैं, उनका कोई उपनाम हो, वो यहां में बता सकते हैं, लेकिन यहां मैंने क्या बता रखा है, 1949 to 2012, यानि 1949 में जनम हुआ, और 2012 में उनकी मृत्यू हुई, तो रजनीस्पूरी वाजे famous singer, इससे भी पूरी बात कलियर हो रही है, लेकिन ये parenthesis लगा के, इसमें हमने इनकी date of birth और date of जो अंतिम दिन है, वो यहां पर हमने लगा दिया, तो यह क्या हो गया, information add हो गई, एक information को जोड़ दिया हमने, please provide your partner's name, please provide your partner's name soon, क्रिपया अपने partner का नाम जल्दी बताएं, आपके एक partner है, तो एक का नाम बताएं, और हमें नहीं पता है कि एक है या ज्यादा है, तो ज्याद देते हैं, इसको फिर किसमे, parenthesis में लिखेंगे, name बता दो, या names बता दो, एक है तो name, और ज्यादा है तो names हो जाएगा, यानि इसको हम किसमे, parenthesis में, ऐसे लगा देंगे, plural जो है, वो parenthesis में लगा, speak, अब देखिए, यहां पर ellipsis का use आ रहा है, ellipsis, देखा होगा, आपने sentence में कई sentence के अंदर sentence के last में, तीन या चार dot लगे होते हैं, dot dot dot, तो speak one, two, three, यानि एक, दो, तीन बोलो, up to hundred, so तक, एक, दो, तीन जो है, वो आपको कहां, so तक बोलने है, तो हम यहां पूरा थोड़ लिखेंगे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, इस प्रकार से पूरा लिख के ब बच गे, वहां से लेके, वो पूरा, so तक आपको बोलना, one से लेके, hundred तक बोलना है, तो यह क्या लगा दिया, हमने ellipsis लगा दिया, तीन या चार dot होते हैं, यह कम या ज्यादा नहीं लगा सकते, he had a car, a bike, उसके पास a car है, एक bike है, यहनि एक-दो चीजें बता दी, और भ चोड़ देते हैं, तो यह हुआ, ellipsis का use हो गया, तो punctuation marks का यह वीडियो पूरा हुआ, punctuation marks का इतना सा topic है, इसमें अगर किसी को, किसी प्रकार की कोई समश्या दिकत हो, तो बता दीजिएगा, और इससे संबंध है तो जो exercise होगी, वो exercise या और example हम आगे के वीडियो में पसंद आये, तो like जरूर करें, और channel को subscribe करें, और अपने friends के साथ share भी करें, कम से कम एक group में तो आप भेजी दे, workshop group में बेजें, या अपने facebook group में बेजें, अपने friends कम से कम एक group में भेजने का कष्ट, तो आप कर ही लें, इस video को share करें, ताकि और जो आपके friends मित्र हैं, व समझ में कहीं पर नहीं आया, कोई चीज छूटी हो, आपको ऐसा लगा हो कि यह हमें दुवारा बताए, तो वो भी आप comment में जरूर बताएं, next video जल लेकर आएंगे, तब तक, जय हिंद